प्रिश्न के लिए तुम्हें संसार की सारे पवित्र नदियों में स्नान करना ही पड़ेगा। आ, आ, मुझे एक अच्छा उपाई सुझा है। पूरा संसार घुमने से अच्छा है, मैं सभी पवित्र नदियों को यहां लाकर उनमें स्नान कर लो। ओ, क्रिश्न, सबने देखना छोड़ो। सबने देखती जाओ। मैं हूँ गंगा, परवतों के राजा, हिमवान की पुत्री। मैं हूँ कावेरी। मैंने ब्रह्मा के आशिरवात से नदी का स्वरूप धारण किया है। मैं गुदावरी हूँ। मेरा जल आभे की तरह मधूर है, श्री क्रिश्ना। मैं हूँ सरस्वती। मेरा नाम सदावेदू, संतू, और भगवान विश्नु के साथ लिया जाता है। मैं नर्मदा हूँ। मेरा जन्न भगवान शिव के शरीर से हुआ है। और मैं हूँ आपकी पुले, यमुना। सूरेदेव की पुत्री, यम की पहन। आपके स्पर्श मात्र से मैं पवित्र हो जांगी। कृप्या मेरे जल में प्रवेश करें। ये मेरा सौभा क्या होगा। इस सरोवर का नाम होगा श्यामकुन। इसका जल पवित्र और शीतल है। और श्यामकुन में स्नान कर मेरे समस्थ पाप धुल गये हैं। पर तुम तीनों पाप की भागी बन गई हो। राक्षस अरिस्तसुर का पक्ष लेकर। आओ, श्यामकुन में स्नान करके अपने पाप धुले। तुम्हारे पाप धोकर अब ये जल अशुद हो गया है। हम अपना सरोवर स्वयम बनाएंगी। हाँ, यही पर। जहां अरिस्तसुर ने अपने पेरों से गड़्डा बना दिया। उड़ बनाएंगी जहां अरिस्तस नेपने रापफटनीश जहां अरिस्तस तुम्हारे वापने पापफश्ग इन दुम्हारे लेकर। बड़ा सुन्दर गड़ा खोदा है तुमने राधा, पर इसमें जल तो दिखने रहा जल भी आएगा यदि वर्षा की प्रतिक्षा कर रही हो, तो फिर भूली जाओ, मेक का एक छोटा सा टुकड़ा तो तुम तीनों ने निश्चय कर लिया है कि तुम्हें मेरा अशुद जल नहीं चाहिए नहीं, बिल्कल नहीं, हम मानसी गंगा से अपना शुद जल लाएंगी क्या मुझे इनके सहायता करने चाहिए, बल्राम? तुम्हारे सहायता के बिना ये कुछ नहीं कर पाएंगी, भाई ये असांभव है, ऐसे तो सरोवर बनने में पूरा जीवन लग जाएगा ओ राधा, तुम तो ठक गई और निराश हो गई हो हमें सेवा का अवसर प्रदान करो, हम तुम्हारा ये सरोवर अपने पवित्र जल से भढ़ देंगी जी, धन्यबाद, हमारे पास और कोई रास्ता नहीं तुम्हारा सरोवर राधा कुन तो मेरे सरोवर से भी कही अधिक सुन्दर है ये सरोवर सदा मेरा प्रियर रहेगा और मैं यहाँ प्रती दिन सनान करूंगा